Hello friends, आज मैं आपको प्रेगनेंसी में ग्रोथ रेस्रिक्षिन जो फीटस में होती है उसके बारे में बताऊँगी क्योंकि कई वियूर्स ने इसके बारे में पूछा था तो प्रेगनेंसी में फीटस की ग्रोथ क्यों रेस्रिक्ट हो सकती है तो हमारा इसको हम बूलते हैं फीटल रोथ रेस्रिक्षिन ये दो तरह का हो सकता है स्थेमेट्रिकल या इसेमेट्रिकल ये हमें अल्टरा सैउन पे पता चलता है में हुआ असमें सारे बच्चे की जो लिम्ज हैं मतलब कि जो फीमर की हडडी है वो भी कम होगी, पेट की हडडी भी, अब्डॉमनल सर्कम्फरेंस भी कम आएगा और हैट सर्कम्फरेंस जो है बेबी का डायमीटर जब हम नार पेंगे अल्टरसाउंड में वो भी कम आएगा, तो यह होता है बच्चे में इंफेक्शन की वज़े से या फिर कोई अनुवाइशिक बिमारी की वज़े से या कोई जनेटिक कॉज होगा, तो सिमेट्रिकल आईउजियार होता है, ग्रोथ रस्रिक्शन, इंट्रायूटरेंट ग्रोथ रस्रिक्शन भी कहते हैं, अगर इस्मेट्रिकल ग्रोथ रस्रिक्शन है, तो वो होता है कुछ मेटर्नल कॉसन की वज़े से, जैसे कि high blood pressure है, या maternal diabetes है, या chronic placental insufficiency है, या कुछ प्लासंटा के कॉसन की वज़े से की बार बार बलड़ का थिक का प्लासंटा की पीछे जम जा रहा है, या repeated bleedings हो रही है, तो baby की growth जो है, fetus की growth एक ultrasound में growth charts होते हैं, growth graphs होते हैं, उनसे हम measure कर सकते हैं, तो we can know कि बच्चे की growth ठीक से हो रही है कि नहीं, तो minimum अठाई सफते के बार, जो scans में three weeks का interval हो, तो हम growth को assess कर सकते हैं, कि पिछले scan से अब scan में growth ठीक होई है कि नहीं होई है, तो growth restricted babies जो है, वो obviously उनको oxygen की कमी रहती है, उनको बाद में काफी problems हो सकती है, जैसे delivery होते से ही, जब हो neonate होंगे, उनको hypoxia तो हो गई, उनको hypoglycemia भी हो सकता है, glucose की कमी, उनको दौरे जटके पढ़ सकते हैं, convergence आ सकते हैं, ICU में, NICU में, admit होने के chances हो सकते हैं, और long term में ऐसे बच्चों को speech बोलने में problem हो सकती है, learning difficulties हो सकती है, और दूसरा neurodevelopmental हो सकता है, इसलिए growth scans at regular interval कराना चाहिए, ultrasound से होता है, इसलिए doctor check-up के महत्व हो बहुत ज्यादा है, तो initially तो मैं यही advice करूंगी कि left lateral position में उल्टे हाथ की करवत, ladies को सोना चाहिए, उससे बच्चे को oxygen की supply ठीक मिलती है, और खान-पान का विशेज द्यान रखना चाहिए, खाने में protein और vitamins की मात् ठीक से लेनी चाहिए, बाबाय, टेक केर